देखिए, देश में आए दिन रेल दुर्घटना की खबर सामने आती रहती है। हमने आपको पिछली खबर जो रेल दुर्घटना से संबंधित बताई थी, वो खबर थी कि किस प्रकार से मथुरा के वृंदावन में ट्रेन जो है वो डिरेल हो जाती है। हालांकि उस खबर में हमने आपको ये भी बताया था कि वो मालगाड़ी थी जिसकी वजह से जान माल की हानि नहीं होती है, लेकिन रेल दुर्घटना की एक फिर से खबर सामने आई है और ये खबर Bihar के मुजफ्फरपुर से है। दरअसल मुजफ्फरपुर में एक बड़ा रेल हादसा हुआ है और इस खबर में ये बताया गया है कि मुजफ्फरपुर पुणे स्पेशल ट्रेन का इंजन बेपटरी हो जाता है। इंजन का छह पहिया पटरी से उतर जाता है और इससे अफरा तफरी का माहौल हो जाता है। आपको बता दें कि इस घटना के सामने आने के बाद लोको पायलट को निलंबित करने का आदेश दे दिया गया है। दरअसल ये पूरी घटना शनिवार की रात की है। घटना की सूचना मिलने के बाद डीसीएम स्टेशन मास्टर तुरंत घटनास्थल पर पहुंचते हैं। पूरे मामले की जानकारी सोनपुर मंडल के वरीय अधिकारी को दी जाती है। आनन फानन में बेपटरी हुई इंजन को ठीक करके आवागमन को सुचारू किया जाता है। ट्रेन को पुणे के लिए रात साढ़े दस बजे डेढ़ घंटे की देरी से रवाना किया जाता है। इसके बाद अधिकारियों ने राहत की सांस ली। रेलवे अधिकारी ने इस मामले में लोको पायलट को निलंबित करने का आदेश दिया। बताते चले कि दो दिन पहले ही मुजफ्फरपुर समस्तीपुर रेल खंड के नारायणपुर स्टेशन के समीप मालगाड़ी की छह बोगी बेपटरी हो गई थी। मालगाड़ी छत्तीसगढ़ से भिलाई से मुजफ्फरपुर आई थी। इसके बाद नारायणपुर स्टेशन पर शटिंग में लगाई जा रही है। इसी दौरान यह हादसा हो जाता है। इस कारण दर्जन भर ट्रेनों का परिचालन रुका रह जाता है। नारायणपुर में हादसा मामले में कार्य में लापरवाही बरतने को लेकर कई लोगों के ऊपर जांच जारी है। इसी बीच शनिवार के देर रात मुजफ्फरपुर जंक्शन से महज 100 मीटर की दूरी पर रेल इंजन बेपटरी हो गई। लगातार हो रहे ट्रेन हादसे को लेकर लोग रेलवे पर कई तरह के सवाल उठा रहे हैं। लो, लोग रेलवे पर लापरवाही बरतने का आरोप लगा रहे हैं। घटना सामने आते ही लोग सोशल मीडिया पर केंद्र सरकार को घेरने लगते हैं और ये कहीं ना कहीं जाहिर भी है, क्योंकि अगर लगातार देश में इतनी रेल दुर्घटनाएं हो रही हैं, इसका सीधा मतलब ये है कि रेलवे जो है वो अपने काम के प्रति लापरवाही बरत रहा है। रेलवे जो है तमाम घटनाओं को लेकर अभी भी सीरियस नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से आए दिन रेल दुर्घटना की खबर खबर सामने आ रही है। बाकी आप इस खबर पर क्या कहिएगा, अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। आप देख रहे थे Sach Talks, मैं थी आपके साथ डॉली पांडे। धन्यवाद।